आप सबको जय मसीह की। प्रभु का धन्यवाद करते हैं इस सुंदर सुबह के लिए कि प्रभु ने ये सुंदर सुबह हम सबके जीवनों में दी और हम धन्यवादी हैं कि रात भर में संभाल कर परमेश्वर ने एक नई सुबह हम सबके जीवनों में जोड़ी। इस बात के लिए हम उस परमेश्वर पिता का धन्यवाद करें। तो आइए हम सब मिलकर परमेश्वर की स्तुति के लिए एक भजन को गाएं। तेरी आराधना करूं, तेरी आराधना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं, तेरी आराधना करूं, पाप क्षमा कर जीवन दे दे, दया की याचना करूं, तेरी आराधना करूं। धन्यवाद करते हैं परमेश्वर, ये आराधना प्रभु जी तुझे ग्रहण योग्य हो परमेश्वर। आइए हम सब मिलकर परमेश्वर के जीवित वचन से पढ़ें। भजन संहिता 117 में परमेश्वर का वचन कुछ इस प्रकार से कहता है, हे सब लोगों यहोवा की स्तुति करो, हे राज्य राज्य के सब लोगों उसकी प्रशंसा करो। आमेन। सच में परमेश्वर महान है, जो स्तुति के योग्य है, जो प्रशंसा के योग्य है, क्योंकि उसने हमारे जीवनों में बड़े बड़े काम किए हैं। तो आइए इस वचन के अनुसार हम सब मिलकर प्रार्थना करें। तो जितने भी लोग इस प्रार्थना को सुन रहे हैं, हम उनके लिए निरंतर प्रार्थना करते हैं। तो आइए हम प्रार्थना में जाएंगे। धन्यवाद करते हैं जीवित अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर प्रभु, इस सुंदर सुबह के लिए यीशु मसीह हम आपका धन्यवाद करते हैं पिता प्रभु जी। हम धन्यवाद करते हैं कि ये प्रभु सुंदर सुबह आपने हम सब के जीवनों में जोड़ी है प्रभु। इस बात के लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। सच में आप अच्छे हैं, आप भले हैं प्रभु, और आप प्रभु करुणामय परमेश्वर हैं, दयावंत परमेश्वर हैं प्रभु जी। आप स्तुति के योग्य और महिमा के योग्य प्रभु हैं। आप राजाओं के राजा और प्रभुओं के प्रभु हैं पिता। आप डॉक्टरों के डॉक्टर हैं प्रभु जी। पिता परमेश्वर, आपने परमेश्वर हमें छुटकारा और उद्धार दिया है प्रभु। इस बात के लिए यीशु मसीह हम आपका धन्यवाद करते हैं पिता। आज के पूरे दिन को पिता परमेश्वर, जितने भी लोग इस प्रार्थना को सुन रहे हैं यीशु मसीह, हम सबको आपकी पवित्र उपस्थिति में लेकर आते हैं प्रभु। पिता परमेश्वर, आज के दिन में प्रभु जो कोई भी प्रभु अपने घर से निकलते हैं प्रभु, अपने किसी भी काम को करने के लिए यीशु मसीह, उनके कामों उनके कामों पर आपकी आशीष हो प्रभु जी। आप हर एक को अपनी ज्ञान बुद्धि समझ प्रदान करें प्रभु जी। और पिता हर एक को आप खतरे मुसीबतों से, दुर्घटनाओं से प्रभु प्रोटेक्ट करें प्रभु। हर एक के काम पर आपका आशीष हो, हर एक के बिजनेस पर आपका आशीष हो प्रभु जी। जो नया बिजनेस स्टार्ट करने जा रहे हैं, यीशु मसीह आप उस पर, उनके कामों पर आशीष करें पिता परमेश्वर, ताकि उनके जीवन के द्वारा आपके नाम की प्रशंसा होने पाए प्रभु, आपके नाम की महिमा हो प्रभु जी। आप हर एक को खतरे मुसीबतों से बचाएं प्रभु, बीमारियों से बचाएं परमेश्वर, कलेश से बचाएं परमेश्वर पिता। और पिता परमेश्वर आप उन्हें हर एक शैतान की गड़बड़ियों से, गलत युक्तियों से बचाकर प्रभु उन्हें प्रोटेक्ट करें प्रभु जी। हम प्रार्थना करते हैं बच्चों के लिए प्रभु जी, उनकी पढ़ाई लिखाई में आप उन्हें ज्ञान बुद्धि समझ प्रदान करें प्रभु जी। और पिता जो कमज़ोर हैं उन्हें भी आप प्रभु जी ब्लेस करें प्रभु, आप उन्हें अपनी बुद्धि दें प्रभु जी, ताकि वो पढ़ें प्रभु और उससे आपके नाम की महिमा होने पाए प्रभु जी। हम प्रार्थना करते हैं जिन लोगों के ऊपर कर्जा है यीशु मसीह आज के दिन में आप उनके कर्जों को चुकाएं प्रभु, ताकि उन्हें उस कर्जे से छुटकारा मिले प्रभु। हम प्रार्थना कर आज के दिन में जो बीमार महसूस कर रहे हैं प्रभु, यदि उनके शरीर में किसी भी अंग में दर्द है मेरे प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं कि आप अपने सामर्थ्य हाथ को बढ़ाइए प्रभु। और क्योंकि आपका वचन कहता है कि मैं ही तुम्हारा चंगा करने वाला परमेश्वर यहोवा हूँ, प्रभु यीशु के नाम से हर एक बीमारी चली जाए प्रभु जी। आपकी चंगाई की घोषणा हम हर एक के जीवन में करते हैं। हर एक दर्द, बॉडी पेन यीशु मसीह नासरी के नाम से चला जाए, हर एक फीवर यीशु के नाम से चला जाए प्रभु जी। ओ पिता, कोई भी बीमारी हो प्रभु, वो सब इनके जीवन से दूर चली जाए प्रभु जी। धन्यवाद करते हैं प्रभु पिता, हर एक के जीवन पर आपकी आशीष हो, हर एक के future पर आपकी आशीष हो। धन्यवाद करते हैं आज के पूरे दिन को, हर एक के कामों को आप बनाएं प्रभु। धन्यवाद करते हैं कि आपने हमारी प्रार्थनाओं का उत्तर हाँ और आमीन में दिया। धन्यवाद के साथ प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।